नमस्कार, welcome to are you here for the cricket, एक ऐसा डेडिकेटेड क्रिकेट चैनल जहां आपको हट के व्यूज और एनालिसिस मिलेगी, जहां अनबायस्ड ओपिनियन मिलेगा, जहां भारतीय क्रिकेट को लेकर ऐसा कोई मुद्दा नहीं है जो हम नहीं उठाते और जिसे हम एनालाइज नहीं करते। साथ ही यहां इस चैनल पर आपको अलग गेस्ट के राय और टिप्पणी मिलेंगी, चाहे वो भारतीय क्रिकेटर हो या फिर विदेशी क्रिकेटर, पूर्व भारतीय क्रिकेट सेलेक्टर से लेकर पत्रकार और media personalities, social media influencers से लेकर भारतीय cricket fan तक, यहां सभी अपनी मन की बात करते हैं, खास आपके लिए। तो दोस्तों, वीडियो देखने से पहले अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज कर लीजिए, बंदे का दिल खुश हो जाएगा। और अगर आप नोटिफिकेशन आइकॉन भी क्लिक करेंगे तो मेरे सारे वीडियोस की तुरंत जानकारी मिल जाएगी आपको। शुक्रिया दोस्तों। हाँ जी, तो आज हम बात कर रहे हैं एशिया कप की और इस संडे को होने वाला मैच जो टीम इंडिया का तीसरा होगा इस कंपटीशन में। अब भारतीय टीम सुपर फोर राउंड में पहुंच गई और अगर एशिया कप जीतना है और उससे आगे अगर T20worldcup में कामयाब होना है तो थोड़ा अपने टॉप थ्री पे फोकस करना होगा। मुझे तो पिछले T20World Cup से लगा कि इंडिया को इस साल के वर्ल्ड कप में रोहित, राहुल और कोहली कॉम्बो को तोड़ना होगा, क्योंकि पिछले साल यूएई में खेला गया वर्ल्ड कप में जो हमने देखा उससे मुझे साफ नजर आया कि राहुल और कोहली में से एक को शायद हटाना पड़ेगा। इन्हें लेकर बहुत बड़ी प्रॉब्लम साबित हो सकती है टीम इंडिया के लिए, क्योंकि बॉस बात यह है कि आपको मारना पड़ता है आज के टी ट्वेंटी फॉर्मेट में, जैसे कि सूर्या ने मारा हांगकांग को, जैसे कि बांग्लादेश के अफीफ हुसैन और मुसद्दक हुसैन ने मारा श्रीलंका को, जैसे अफगानिस्तान के नाजिबुल्लाह ज़दरान ने मारा बांग्लादेश को। This is what you have to do in T twenty cricket. और ये जो अग्रेसिव अप्रोच की बात रोहित ने करी इस टूर्नामेंट से पहले, ये अनफॉर्चुनेटली इन दो मैचेस में टॉप ऑर्डर से नहीं दिखा। मतलब मारो या मरो वाला फॉर्मूला ये दिखने को नहीं मिला। पाकिस्तान के सामने राहुल एक बॉल के मेहमान रहे, रोहित 18 गेंदें खेलकर सिर्फ 12 पे आउट हुए और विराट ने 35 बनाए 34 गेंदों में। दोनों आउट हुए left arm spinner Mohammad Nawaz की गेंद पे अटैक करने की कोशिश में एक स्लो एंड लो पिच पर, पर तब तक मामला बिगड़ चुका था और वहां से जडेजा की पेशेंस और हार्दिक की अग्रेशन ने मैच जिताया। फिर हांगकांग मैच में सूर्य कुमार यादव की पारी को अगर एक साइड कर दें तो इंडिया शायद हार भी जाती। इसमें कोई डाउट नहीं है मुझे कि आज के best Indian batsman Surya Kumar हैं। 360 गेम है, कॉन्फिडेंस भरपूर है और उनके पास वो शॉट है जो राहुल और कोहली के पास नहीं है, स्वीप शॉट। वो शॉट जो हर स्पिनर को तंग करता है और कप्तान और बॉलर को चेंजेस लाने पे मजबूर करता है। और मुझे ये बात समझ नहीं आता कि जब आपके पास सूर्य कुमार जैसे विस्फोटक बल्लेबाज हैं तो आप उन्हें कभी 4 कभी 5 पे खिलाते हैं, क्योंकि अगर हम भारतीय टीम की टॉप 3 को देखें तो मामला गड़बड़ है।
ये पहले भी कह चुका हूं कुछ वीडियोस में कि इंडिया का टॉप थ्री को स्पिनर से परेशानी है और करंट फॉर्म में इनमें से एक भी स्पिन को डोमिनेट नहीं कर पा रहा है। ऐसा लग रहा है राहुल और विराट की बैटिंग देखकर कि उन्हें लग रहा है कि अगर हम ज्यादा अटैक करेंगे स्पिनर्स को तो हम आउट हो जाएंगे। राहुल के पास शॉट सारे हैं पर उनका प्रॉब्लम है इंटेंट। रही बात रोहित की, तो वो शुरुआत मोर और लेस तेजी से कर रहे हैं पर कन्वर्ट नहीं कर पा रहे हैं। 2022 के अंदर रोहित का टी ट्वेंटी एवरेज 21 है और स्ट्राइक रेट 128। उन्होंने इस साल सिर्फ एक फिफ्टी लगाया 15 अंतर्राष्ट्रीय टी ट्वेंटी पारियों में, और अगर आईपीएल भी जोड़ लें तो he has 150 in 29 T twenty innings. But he has also shown the most, and I know this word carries a lot of different connotations when it comes to Indian cricket, intent. 2021 World Cup के बाद इनकी बैटिंग में एक बदलाव आया है और वो अब शुरू से अटैक कर रहे हैं, अपने आप को सेट करने की ज्यादा कोशिश नहीं कर रहे हैं, which I am all for, क्योंकि किसी ना किसी को यह करना पड़ेगा। And who better than the captain. Captain को नया अप्रोच चाहिए, तो वो कह रहे हैं कि हाँ मैं करके दिखाता हूं, बढ़िया है। लेकिन यहां इंटेंट की बात नहीं है, बात है फॉर्म की, और रोहित का फॉर्म इस साल इतना अच्छा नहीं है। और फिर फॉर्म छोड़ो, राहुल और विराट के पास मैच टाइम ही नहीं है। राहुल मात्र दो टी ट्वेंटी इंटरनेशनल खेल चुके हैं और विराट छह। इतने समय के बाद KL Rahul आए हैं, जिम्बाब्वे में रन नहीं बने और अब एशिया कप में भी स्ट्रगल कर रहे हैं। तो इस सब के चलते अंडरस्टैंडेबल है कि जिस KL Rahul की बैटिंग वैसे ही लो रिस्क है और जिनका स्ट्राइक रेट डेढ़ सौ से एक तो तीस तक गिर चुका है और एवरेज भी कम होता गया है, उस बैट्समैन की क्या हालत होगी बिना प्लेइंग टाइम के। राहुल और विराट दोनों मैच विनर्स हैं, इस पे कोई डाउट नहीं है, मगर उन्हें क्रीज पे समय बिताने की जरूरत है और अनफॉर्चुनेटली टी ट्वेंटी क्रिकेट आपको यह मौका नहीं देता, खासकर आज के फॉर्मेट में जहां मारने की जरूरत है। अब शायद आपको यह स्टेटमेंट कंट्रोवर्शियल लगे, पर इंडियन टीम गलती कर रही है राहुल और विराट को टी ट्वेंटी फॉर्मेट में खिला के। दोनों को क्रीज पे रहने की जरूरत है और बॉस ये टी ट्वेंटी में नहीं चलेगा। आप वर्ल्ड कप से पहले अपने टूर्नामेंट जीतने के चांसेस कम कर रहे हैं, सॉरी टू से। इन दोनों बैट्समैन को वनडे मैच में फॉर्म वापस लाने को कहो, ना कि T twenty format. Terrific players in their own right, but सच्चाई ये है कि फिलहाल राहुल से रन नहीं बन रहे हैं और कोहली का अप्रोच ज्यादा कंजर्वेटिव दिख रहा है। एक नजर वर्ल्ड कप की तरफ डाले तो जितनी लंबी रस्सी दिनेश कार्तिक को दी गई है इस टीम मैनेजमेंट ने, ऐसा लग रहा है कि वो उन्हें हर मैच में खिलाएंगे वर्ल्ड कप तक, मतलब एशिया कप, फिर ऑस्ट्रेलिया और साउथ अफ्रीका के सामने। विराट और राहुल को खिलाने के लिए टीम ने Rishabh Pant को बाहर किया। सोचिए, so the message is clear. हो सके दोबारा कुछ मैचेस के लिए पंत को बाहर करेंगे, मगर मेरे हिसाब से पंत वर्ल्ड कप में हर मैच खेलेंगे।
तो अब अगर एशिया कप और उन दोनों घरेलू सीरीज में राहुल या कोहली ने रन नहीं बनाए, और यह भी ध्यान में रखिए कि पीछे बेंच पर सैमसन और हुडा है, तो वर्ल्ड कप में इनमें से एक खिलाड़ी को शायद बाहर बैठना होगा। तो it's basically a shoot out between KL Rahul and Virat Kohli until the World Cup. इनमें से जो प्लेयर कम रन बनाता है वो शायद बाहर और पंत अंदर। कड़वी बात आपको शायद लगे, पर एक T20Worldcup साल के अंदर टीम ने इतने सारे एक्सपेरिमेंट्स किए जब राहुल और कोहली बाहर थे टीम से, और इन सब से क्या मिला? मानता हूं अभी टाइम है वर्ल्ड कप तक, Asia Cup, Australia series, South Africa series, but if the struggles continue तो कुछ करना होगा टीम इंडिया को, नहीं तो वर्ल्ड कप भूल जाओ। आपको क्या लगता है इस सब के बारे में बता दीजिए मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में, और मिलता हूं आपसे एक नए वीडियो के साथ जल्दी। Good bye for now.